abhishek bachchan के हाथ लगी बड़ी फिल्म। इस डायरेक्टर के साथ काम करने का हर एक एक्टर का सपना होता है और कई ऐसे इंस्टेंसेस हैं जहां हमने देखा कि एक्टर का करियर एकदम स्लो चल रहा है, एवरेज चल रहा है, लेकिन इस डायरेक्टर के साथ काम करते ही उनके करियर उछाल में आ जाते हैं और वो स्टार कहलाने लगते हैं। ऐसा deepika और raveer singh के साथ हुआ है, ऐसा ऐश्वर्या राय और salman khan के साथ हुआ है। मैं बात कर रही हूँ डायरेक्टर sanjay leela bhansali की और अब sanjay leela bhansali की ही अगली फिल्म में abhishek bachchan कंफर्म हो चुके हैं। abhishek bachchan को लेकर sanjay leela bhansali biopic बना रहे हैं। sahir ludhiyanvi की ये biopic है जिसमें उन्होंने अभिषेक को लेना कंफर्म किया है। ये वो biopic है जिसे sanjay leela bhansali प्लान लंबे समय से कर रहे हैं। पहले वो इस फिल्म में फरहान अख्तर को लेना चाहते थे, फिर वो इरफान खान को लेना चाहते थे, लेकिन कभी भी बात नहीं बनी। लेकिन अब माना जा रहा है कि sanjay leela bhansali हीरा मंडी के तुरंत बाद इसी Project को शुरू करेंगे और abhishek bachchan को लेकर ही वो शुरू करेंगे। sanjay leela bhansali ने स्टेटमेंट दिया है कि sahir ludhiyanvi की biopic में सिर्फ और सिर्फ abhishek bachchan को ही लेंगे और कोई एक्टर उनके दिमाग में है ही नहीं इस रोल को प्ले करने के लिए। जहां एक तरफ ट्रेड एक्सपर्ट्स का मानना है कि अभिषेक के करियर के लिए ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि अभिषेक कहीं ना कहीं एक अंडररेटेड एक्टर हैं, वो अच्छी एक्टिंग करते हैं लेकिन उस तरह से उन्हें तारीफ कभी नहीं मिली है। वहीं कई लोगों का ये भी कहना है कि अमिताभ ने अभिषेक को फिल्में दिलवाई तो भी उनका करियर नहीं बना, ऐश्वर्या से शादी की, कुछ फिल्में ऐश्वर्या के साथ भी की तो भी करियर नहीं बना। अब abhishek bachchan के डूबते करियर को बचाने के लिए बच्चन्स ने sanjay leela bhansali का सहारा लिया है। आपको क्या लगता है sanjay leela bhansali और abhishek bachchan की ये जोड़ी कैसी रहेगी? क्या ये फिल्म हिट होगी या hritik roshsan और भंसाली की guzarish की तरह ये फिल्म भी ठप होगी? कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें।